इंथीज को डिस्कुस करनी कि एकिनिनेशन पॉइंट पर सॉजिशन ओप को च्बस हैं याद रहे इन फाल्पीूम्ण किसी बी चीज से मweetने मालूम करना चाहते में यूरिओ इंक किया मैं यूरिया की को आपने इसको यहां पर फिक्स करने के लिए इसके अंदर आपने शॉल्वेंट लेना है जिसके अंदर आपने किसी भी चीज़ को हल करना जाते हो कंदर ले यूरिया करना जातुत क्या करना वान मॉल पिर इसके में सोडिम हायड और 60 g जाते हैं ठंड़े यहां पे जब यॉरिया खाज को पानी के डालो ये बाहर से यह बात आपने याद रहेखने हर बाहर से जब कुछ वक्त ऐसा भी होता है आप किसी चीज़ को डालते हो तो हीट क्या होती है और याद रहे होती है तो बाहर की तरफ और कोई ऐसे सुने का पथर लेकर से पानी डालों लिए तो हीट कर रहा होता है यही इसी वजह से हो रहा है हीट को होती है इंधॉल्पी नेगटीव होती है क्या होती है नेगटीव होता दूरी वे प्रोसेस्ट स्टेंडर से अपने रफीर निकाल हुतना है अब यहां सी बात याद रसरी हाँ रिखेंगे सबसे बात वहान से देफीनिशन प्लकूल अंड्निमेटाइब्ट Yazan Payton फशल से स्टेंडर्पी चेंज्टा कर था स्टेंडर् By beneath होग़े, energy is emit इधो ना लिकूँ, energy emit और absorb यह फिर यज़ब होगी यह दो काम होगी, यह तुर निकल ली होगी यह ज़ब हो रही होगी, emit or absorb, when one mole of substance, जब किसी भी शाह का एक mole, one mole of substance is dissolved is dissolved, इसको आप हाल कार दो Resolve in enough solvent In Enough Enough का मतलूप है काफी सारे Enough Solvent, इतने solvent के अंदर हाल कार दो Further dilution अगर आप इसको मजीद पतला करो Further dilution Cause No Heat Further dilution No Heat Change मजीद आपकी dilution हो तो उसमें अनर्जी की तबदिली ना आए इस चीद को हम नाम देते हैं Is Called Enthalpia solution क्या मतलब आने लास्ट में एक बात लिख दी है Further dilution Cause No Heat Further dilution Cause No Detectable Further dilution Cause No Detectable No Detect यहां पर एक वर्ड यह भी लिख सकते हो अगर लिखना हो तो लिख लीजिएगा पर आप बिशक छोड़ दीजिएगा Detectable Heat Chain अब मैं सिंपल सी ग्जेमपल देता हूँ आप यूरिया ले होगे ना मैं कि स्पोज करता हूँ यहां पर यूरिया खाद ले लिए पहले 40 ग्राम मैं इसके इंफ़ारफिय और स्वलेशन वालूं करना जाता हूँ आप ने पहले 10 ग्राम पानी डाला कितने ग्राम पानी डाला 10 ग्राम पानी डाला तो अनर्जिय कुछ ने कुछ पानी ठंडा हुआ मैंने फिर 10 ग्राम पानी डला 10 ग्राम पानी मजीद ठंडा हूए जब 100 ग्राम मजीद पानी डाल रहा उन्रजी में कोई तब्दिली नहीं आ रहे अब उस वक्त तक जितनी अमाउट में नर्जी यहां से रेलीज होगी वह हमारे पास क्या कर आएगी इंथार्पिया सुलिशन यहां पर देख लो मारे पास क्या मैंने का जी आपने वह चीज़ लेनी है और उसको इतने इतने सॉल्वेंट के अंदर हल कर देना है कि अगर आप इसको मजीद पत्रा करते हो मतलब इसके अंदर मजीद पानी डालते हो तो इसके अंदर कोई नर्जी चेंज ना आया कोई नर्जी ने कम हो रही हो ना ज्यादा हो उस वक्त जो नर्जी का चेंज आएगा उसको इंधॉलपियर सुलिशन का नाम देते हैं नेक्स हमारे पास आजाती है इ इमेरे पास फॉक्राइब होका नेख्स मारे पास अजती है प्रोस्य सीफumble यहां पर कॉन सा होती है याद रखिएक एंडड़ थर्मिक together इंड़धर्मिक भी हो सकता है इसुंपल सी इख्जेम्बल ली तैम यह problem काफी होगी है हमारा पिंड़ Chief of solution at sodium carbonate the enthalpy of solution the enthalpy of solution of sodium carbonate of sodium carbonate sodium carbonate the enthalpy of solution होती है यह हमारे पास 25 kilo jowl पर मोल होती है और याद रखे यह किसमे होती है माइनस में होती है माइनस के अंदर होती है यह बाद याद रखने हैं हमारे पास एक एक इक्जेम्पल आगी है प्रोस्स कौन सा है रिप्रेजेंटेशन किस तरह करते हैं इंथाल्पियो सुलूशन से मुराद क्या है में चीज़ेंगे आपने याद रखना है इंथाल्पियो फॉर्मेशन आता है तो रियक्टन या कोई चीज मिल के कोई नहीं चीज बना दे न्यू सब्स्टांस फॉर्म फॉर्म फॉर्मेशन से मुराद होगा ऐसा इंथाल्पिय चेंज जब कोई भी रियक्टन मिलने के बाद प्रोड़क्ट बना दे उस वर जो नर्च चाहिएं सब्सक्राइब बिल्कुल सिंप्ल सी चीज़ें अगर आप वर्ड़ रोगा वर्ड देखके डेफिनेशन कर सकते हो वे वर्ड़ को देखके अपर प्रिपृटन पीधेजा को यह यह दो चीज़ने पड़ती है प्रॉसर्श कई एंड्टे यह इंपोर्टन बहुत ज़्याद़ होती हैं फार एंपकेट अगर आप इन डिटेस देना जाते हो ना डाक्तर यह वहां भी पूछता है वह कहाएगा इंथाल्पी ऑफ नूट्रलाइजेशन इस आल्वेज एक्जोथर्मिक एंडोथर्मिक बहुत एंडोथर्मिक बहुत ए यह यह वाली है यह वाली है इनमें से कोई भी नहीं है यह जीज़ आती हैं से क्यों है यह वाले से कफे सदें इंपोर्टन है यही बाद याद रखेगा अलाफ़व क्यों है यह प्राइजेशन प्राइजेशन अलाफ़ एंडो नहीज़ श्री भी जिक बहुत लादाना यह जदेशशने दो लाद एंडोग मत्तव।